Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
आप देख रहे हैं RPKP India news.
शिवसेना द्वारा एआरटीओ संतोष पाल एवं उनकी पत्नी रेखा पाल को बर्खास्त कर गिरफ्तार करने की मांग। न्यायसंगत मांगें पूरी नहीं होने पर किया जाएगा उग्र प्रदर्शन कन्हैया तिवारी। शिवसेना प्रदेश प्रवक्ता कन्हैया तिवारी एवं जिला अध्यक्ष शैलेंद्र बारी के नेतृत्व में प्रतिनिधिमंडल ने कलेक्टर के नाम एक ज्ञापन तहसीलदार सुरेश सोनी को सौंपकर मांग की है कि जबलपुर में पदस्थ रहे पूर्व एआरटीओ संतोष पाल के विरुद्ध EOW के छापे के बाद की घटनाक्रम को लेकर आम जनता में संशय एवं रोष व्याप्त है। कन्हैया तिवारी एवं शैलेंद्र बारी ने ज्ञापन सौंपकर मांग की है कि एआरटीओ संतोष पाल के ऊपर आय से अधिक संपत्ति मामले में EOW छापे के बाद गिरफ्तारी नहीं की गई, जबकि समान तौर पर जैसे अन्य दोषियों को तत्काल गिरफ्तारी की जाती है, वैसे ही उन्हें गिरफ्तार कर जेल भेजा जाए। और उनके पास जो अघोषित संपत्ति छापे के दौरान पाई गई है, उस चल अचल संपत्ति को सरकार तत्काल जब्त करे। श्री तिवारी ने मांग की है कि जबलपुर में तत्काल नए आरटीओ की नियुक्ति की जाए एवं नियम विरुद्ध तरीके से जो संतोष पाल एवं उनकी पत्नी रेखा पाल की जबलपुर में ही पदस्थापना की गई है, उसे रद्द किया जाए, क्योंकि वह जांच को प्रभावित कर सकते हैं। ज्ञापन सौंपने वालों में पंडित कन्हैया, रामकृष्ण तिवारी, शैलेंद्र बारी, अमरदेव यादव, रविंद्र पाल चड्डा, गजानन गुप्ता, सुधीर तामकार, सोनू गुप्ता, विशाल स्वामी, शैलेंद्र राव उपस्थित थे। शिवसेना ने चेतावनी दी है कि सात दिन में न्यायसंगत मांगें पूरी नहीं होने पर उग्र प्रदर्शन किया जाएगा। Report Murari Lal Tiwari, RPKP India news, Jabalpur.
बना उसको आड़े में। आज हम शिवसेना के प्रतिनिधिमंडल द्वारा कलेक्टर महोदय के नाम तहसीलदार सुरेश सोनी जी को ज्ञापन सौंपा गया। उस ज्ञापन सौंपने का मुख्य कारण ये था कि A R T O संतोष पॉल, उनकी धर्मपत्नी रेखा पॉल के ऊपर जो EOW की कार्रवाई हुई थी छापे की, उस कार्रवाई में ना ही उनकी संपत्ति अटैच हुई है और ना ही उन्हें बर्खास्त किया गया है। उनकी पत्नी रेखा पॉल आज भी आरटीओ में पदस्थ हैं और उनको संभागीय कार्यालय सिविल लाइन में पदस्थ किया गया है। जबकि सौ रुपये लेने पर एक पुलिस प्रशासन के कर्मचारी को या अन्य किसी को भी तत्काल बर्खास्त कर दिया जाता है। ऐसा क्या कारण है कि करोड़ों की संपत्ति जब्त होने के बाद भी, जो कि अवैध रूप से अर्जित की गई थी, उनको बर्खास्त नहीं किया गया है और उनको गिरफ्तारी नहीं करके और उन्हें जेल नहीं भेजा गया है। तो ये एक मजबूरी दिखाती है कि शिवराज सिंह जी से या तो उनका सीधी साठगांठ है या कोई बड़े लेवल पे उनकी पहुंच है। इस बात को लेकर के शिवसेना ने आक्रोश व्याप्त किया है और यह आक्रोश शिवसेना का नहीं, समस्त जनता का है कि नियम से हटके जो कार्य हो रहा है उसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और सात दिन के अंदर अगर उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती है तो शिवसेना इसके लिए सड़कों पर उतरेगी और उग्र आंदोलन करेगी। कन्हैया तिवारी, प्रदेश प्रवक्ता शिवसेना।